Everyone, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम बहुत ही Designer Sleeves बनाएंगे और इसका जो लुक है वो काफ़ी डिफरेंट है, तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। तो इसे बनाने के लिए हमें यहाँ पर सबसे पहले पेपर लेना है। पेपर को हमने फोल्ड कर लिया है, ठीक है। अब हमें यहाँ पर जो sleeves बना रहे हैं वो एल्बो तक की sleeves बना रहे हैं, जिसकी लेंथ है हमारे पास टेन इंच और उसका जो राउंड है वो है ट्वेल्व इंच। तो अभी इसके हमें यहाँ पर लेंथ लेनी होगी। तो यहाँ पर जो हमारी एल्बो तक की लेंथ है वो टेन इंच है, हम इसमें वन इंच प्लस करेंगे तो हमने यहाँ पर इलेवन पॉइंट पर मार्क करके लाइन को ड्रॉ कर दिया है, ठीक है। इसके बाद हमें यहाँ पर मार्किंग करनी है। तो हमें यहाँ पर पफ क्रिएट करने के लिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेना होगा इसको। तो साइड से हम पहले इसमें एक्स्ट्रा लेंगे। तो ऊपर और नीचे दोनों लाइन ड्रॉ कर ली है हमने, ठीक है। इसकी लेंथ हमने इलेवन इंच ले ली है। अब हमें यहाँ पर पफ को पफ बनाने के लिए यहाँ पर फोर पॉइंट फाइव इंच लेना है। आप चाहें तो इसमें फाइव इंच भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर इसको फोर पॉइंट फाइव इंच लिया है। एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देनी है। अब जो हमने लाइन को ड्रॉ किया उसके साइड अब हम sleeves की मार्किंग करेंगे, ठीक है। तो जो हमारा आर्म होल है वो यहाँ पर ले लेना है। तो हमारा जो आर्म होल है वो नाइन पॉइंट फाइव इंच का है और फोर इंच पर हम sleeves को डाउन करेंगे, ठीक है। तो देखिए आर्म होल नाइन पॉइंट फाइव इंच था तो नाइन पॉइंट फाइव इंच पे मार्क की, फोर इंच पर हमने इसको डाउन किया और इस तरीके से शेप देना है, ठीक है। शेप दे दिया। अब हमें यहाँ पे sleeves राउंड की मार्किंग करनी, तो sleeves राउंड है हमारा ट्वेल्व, उसका हाफ लेंगे हम सिक्स इंच, टू इंच मार्जिन के लिए लेना है। ऊपर के साइड से भी स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है इस तरीके से और टू इंच जो मार्जिन है उसकी मार्किंग करनी है यहाँ पर। पहले ही हम मार्क कर देंगे क्योंकि जो हमारा पूरा आर्म होल है वो नाइन पॉइंट फाइव इंच का है। इस तरीके से लाइन को ड्रॉ कर दिया है। अब हमें यहाँ पर देखिए ऊपर के साइड से भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेना होगा, तो हम इसे टू इंच एक्स्ट्रा ले रहे हैं इस तरीके से, और यहाँ पर हमें शेप देनी है। इस तरीके से हमने इसका शेप दिया, इसको हम कट करेंगे। तो कट करने से पहले हमें बेल्ट की मार्किंग करनी है, तो हमें यहाँ पर थ्री इंच पे मार्क करना है।
तो यहाँ से हमने थ्री इंच पे मार्क किया। इसके बाद हमने यहाँ से इस पर वन इंच पे मार्क करेंगे और इस तरीके से लाइन को ड्रॉ करेंगे। थोड़ा सा हम इसके ऊपर के साइड पर जाएंगे, लगभग 3.5 इंच के अकॉर्डिंग, ठीक है। 3.5 इंच ले लेना है सेंटर से और इस तरीके से कट करने, कर लेना है। तो जो बेल्ट है इसका वो हम अलग से कट करेंगे। तो ये हमारी sleeves कट कर कंप्लीट हो गई है। ऊपर की साइड भी एक टक कट लगा देना है। कट लगाने के बाद हम इसको ओपन करेंगे। इसे हमने मेन फैब्रिक पर कट कर लिया, सेम एज इट इज़ हमने इसको कट किया है, ठीक है, और कट भी इसमें लगा लिए हैं। अब जो हमारी इसकी बेल्ट है वो हमें इस यहाँ पर कट करनी है। तो देखिए नॉर्मली जो बेल्ट थी हमको 1.5 इंच की रखनी है, ठीक है। तो हम यहाँ पे 2.5 इंच पे मार्क करेंगे। यहाँ पे हमें 11.5 इंच ले लिया है। ये थोड़ा एक्स्ट्रा है बट हम एक्स्ट्रा बाद में कट कर देंगे, पर हमें कम नहीं लेना है इसमें। तो देखिए हमने यहाँ पर इसको 11.5 इंच लिया है और इसकी जो विड्थ रखी है वो हमने 2.5 इंच रखी है। मेन फैब्रिक पर भी कट कर लिया। अब हमें यहाँ पर इसमें प्लेट्स डालनी है। तो सबसे पहले हम नीचे के साइड पर प्लेट्स डालेंगे। तो जो हमने कट लगाया है वहीं से हमें प्लेट्स डालना स्टार्ट करना है और बिल्कुल इस तरह से गैदर्स बनाकर हमें इसमें प्लेट्स डालनी है। ये देखिए इस तरह से प्लेट्स को डाल दिया है। अब सेम इसी तरीके से हम ऊपर के साइड पर भी प्लेट्स डालेंगे। ये देखिए इस तरह से प्लेट्स डाली, इस पर प्रेस कर लेना है थोड़े, तो ये अच्छे से सेट हो जाएगी। अब यहाँ पर जो इसकी बेल्ट है वो कंप्लीट करेंगे। इस तरह से स्टिच कर लिया है। तो इसे मैंने दोनों साइड से स्टिच करके पलट लेना है।
पलटने के बाद इस पर प्रेस करेंगे तो अच्छे से फिनिशिंग आ जाएगी। दोनों ही बेल्ट हमें यहाँ पर रेडी रखना है और एक sleeves में हमारे दो बेल्ट लगेंगे। तो जो हमने यहाँ पर लेस ली है, थोड़ी सी ब्रॉड ली है, उसको हम सेंटर पर स्टिच करेंगे, जिससे sleeves का लुक जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा और थोड़ा यूनिक हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से इस लेस को लगाकर कंप्लीट कर लिया है। अब ये लेस देखिए इस तरह से रखना है और इसको स्टिच करना है। तो इसको हमने यहाँ पर इस तरीके से वी शेप में स्टिच किया। अब इसको सेंटर पर रखेंगे और यहाँ से हम इसको स्टिच करेंगे। जहाँ पर भी इसका कॉर्नर आया है सुई को अंदर करेंगे और उसको फैब्रिक को घुमाते हुए स्टिच कर देना है वापस से। कट लगाना है सेंटर पर और इस तरीके से इसको पलट कर स्टिच लगानी है इसके ऊपर से। ये देखिए इस तरह से हमने स्टिच लगाई। अब इसके ऊपर से हम लेस लगाएंगे। तो अगर आपको लेस लगानी है तो आप लगा सकते हैं, वरना आप इसको ऐसे भी रहने दे सकते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर इसमें लेस को लगा दिया है। ये sleeves का हमारा फाइनल लुक है। अब इसे हम ब्लाउज़ में अटैच कर कर देखेंगे कि किस टाइप से इसको अटैच किया जाता है। ये हमारा फ्रंट और बैक पार्ट को शोल्डर को स्टिच कर लिया। अब सेंटर पर रखकर sleeves को हमें स्टिच करना है। दूसरे साइड से भी सेम इसी तरीके से स्टिच करना है। ये देखिए इस तरह से फिटिंग भी लगा लेनी है। जितना आपका चेस्ट और वेस्ट का फोर्थ पार्ट है और sleeves राउंड का हाफ, उन तीनों की मार्किंग करके हमें यहाँ पर फिटिंग लगानी है।
देखिए यहाँ पर इस तरह से नॉर्मल ही फिटिंग लगा लेनी है।
फ्रेंड्स, sleeves बनकर कंप्लीट हो गई है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.